नमस्कार दोस्तों, Education Technology Gyan चैनल में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि sarpanch chunav के लिए कौन कौन से कागजात आवश्यक हैं और आपको पूर्व तैयारी कैसे करनी है, वो सारा इस वीडियो में बताऊंगा। अंतिम निर्णय जो होगा वो चुनाव विभाग का ही होगा। ये सिर्फ एक मेरे द्वारा सूचना दी जा रही है। जहाँ तक है मैंने सावधानी रखने की कोशिश की है, लेकिन फिर भी मैं ये कहूँगा कि आप मेरी इन्फॉर्मेशन के आधार पर अपने आप को पूर्ण न माने। अंतिम विभाग जो है वो आपका चुनाव विभाग ही होगा। उनके निर्देश कैसे हैं, क्या हैं, उसी के अनुसार आपको कार्य करना है। फिर भी मैंने पूर्ण रूप से सावधानी बरती है, जिसका आप ध्यान रखें। उम्र आपकी कम से कम इक्कीस वर्ष होनी चाहिए और शैक्षणिक योग्यता जो है अब हटा दी गई है, वो लागू नहीं है। दूसरी जो योग्यता है वो आपका आधार कार्ड होना चाहिए, जिसमें जन्म दिनांक पूरी होनी चाहिए। <clears throat> कुछ एक लोगों की जन्म दिनांक जो है वो जैसे सन लिखी होती है सिर्फ, जैसे उन्नीस सौ सतानवे, अठानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार या जो भी है, वो सिर्फ आगे एर एर लिखी होती है। तो उसको आप दोबारा डाउनलोड करवाएं या रीप्रिंट करवाएं, जिसका वीडियो मैं इस डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जिसका पचास रुपये चार्ज रहेगा। आपको दोबारा प्रिंट होकर के आपके पास आधार कार्ड सात आठ दिन में आ जाएगा। और आधार में यदि मोबाइल नंबर अपडेट नहीं है तो वो भी आप पंचायत समिति में जाएं और अपना मोबाइल नंबर अपडेट करवा लें, ये आवश्यक होगा। आपका पहचान पत्र आपके पास होना आवश्यक है और दो से अधिक बच्चे नहीं होने का प्रमाण पत्र आपको तहसील से बनेगा, जो शपथ पत्र वहाँ पे उसका जो निश्चित एक फॉर्मेट है वो वहाँ पर आपको उपलब्ध हो जाएगा, तो आप वहाँ तहसील कार्यालय से ले लें। पिछले वर्ष का जो डाटा था उसके अकॉर्डिंग कुछ एक दस्तावेज जो हैं वो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से आप प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन फिर भी मैं ये कहूँगा कि आपका जो लोकल क्षेत्र है उसके अंदर कौन से डॉक्यूमेंट मान्य किए जा रहे हैं वो वहीं से आप कलेक्ट करें। पुलिस वेरिफिकेशन जो है वो आपको बनवाना है, जो आप नज़दीकी ई मित्रा के द्वारा बना सकते हो। आपको ई मित्र पे जाना है, वहाँ पे आपको तीन I D लेके जानी है, आधार कार्ड, मामासा या राशन कार्ड या मूल निवास, ये आपको डॉक्यूमेंट लेके जाने ओरिजिनल। और आपका मोबाइल नंबर भी आपको लेके जाना है, मोबाइल नंबर जिस पे आपको एस एम एस प्राप्त होगा। और फिर आपको पुलिस स्टेशन में जाना पड़ेगा दो गवाहों को लेकर और छः सात फोटो लेके जानी है वहाँ पे। तो ये सारी प्रोसेस है, इसका स्पेशल वीडियो जो है वो मैं इस वीडियो के नीचे डाल दूंगा कि कैसे बनता है।
मूल निवास प्रमाण पत्र बनवाना है जो ई मित्र वाला होना चाहिए, जिसके लिए आपको Aadhaar card, Bhamashah card, ration card और मार्कशीट यदि है तो उन्नीस सौ तिरानवे, दो हज़ार चार, दो हज़ार दस से उन्नीस तक की वोटर लिस्ट जो भी है, फोटो और मोबाइल नंबर, ये सारे दस्तावेज आपके पास यदि नहीं है तो ई मित्र पे लेके जाने हैं और आप मूल निवास से नया आज ही अपलोड करवा दें। जाति प्रमाण पत्र बनवाना है, वो भी ई मित्र वाला बनवाना है, जिसमें Aadhaar card, Bhamashah card, ration card, marksheet यदि है तो, और फोटो और मोबाइल नंबर, ये सारे दस्तावेज लेकर के आपको ई मित्रा पे जाना है और उसको आज ही डॉक्यूमेंट अपलोड करवा लेना है, क्योंकि इसमें पाँच सात दिन का टाइम लगता है। आपको अपनी चल अचल संपत्ति का शपथ पत्र देना होगा और ये भी आपको तहसील से ही फॉर्मेट मिलेगा। पैन कार्ड बनवाना है। <clears throat> Pan card यदि नहीं है आपके पास तो आज ही आप सबसे पहला काम यही करें कि अपने आधार में मोबाइल नंबर अपडेट करवाएं, लेटेस्ट मोबाइल नंबर जो भी है, और वो जैसे ही दो तीन दिन में अपडेट हो जाएगा उसके बाद तुरंत आप ऑनलाइन पैन कार्ड अप्लाई कर दें। वो सात आठ दिन में, दो तीन दिन में पैन कार्ड भी बनकर आ जाएगा, यानी सात आठ दिन का काम है सारा का सारा, ये क्लियर हो जाएगा। जमानत राशि जो है आपको अपनी पंचायत में जाकर पता करें, क्योंकि अलग अलग पंचायतों के लिए अलग अलग जमानत राशि होती है, तो ये कितनी है क्या है वो आपको अपनी पंचायत के ऊपर ही जाकर मालूम करना पड़ेगा। शौचालय संबंधी प्रमाण पत्र भी देना पड़ेगा, आपके घर में शौचालय है या नहीं है, यदि नहीं है तो आप चुनाव नहीं लड़ सके नहीं लड़ सकते, और ये पचास रुपये के स्टाम्प पर देना होता है जो आपको तहसील कार्यालय से प्राप्त हो जाएगा। पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो चाहिए आपके, पाँच सात फोटो आप अपनी तैयार लेटेस्ट बनवा लें। आय प्रमाण पत्र जो है वो चार पेज वाला लगेगा। ये प्रमाण पत्र भी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा। किसी प्रकार का सरकारी कर्मचारी नहीं होने का शपथ पत्र ये भी आपको तहसील से ही बनवाना पड़ेगा। राशन कार्ड चाहिए आपका, एन ओ सी जो आपको अपनी पंचायत समिति से लेनी है, एन ओ सी भी लगेगी, पंचायत समिति वाले देंगे। फिर आप ध्यान रखें, कोई भी दस्तावेज पे सिग्नेचर करते हैं तो दो हज़ार बीस में विशेष तौर से ध्यान रखें। जैसे मान लो कि एग्जांपल दे रहा हूँ मैं, एक एक दो हज़ार बीस तारीख है, दो हज़ार बीस की एक जनवरी है, तो आपने यदि ये लिखा कि एक एक और बीस लिख के छोड़ दिया, ठीक है, पूरा वीडियो ध्यान से देखना है, सुनना है। यदि आपने इसको एक एक बीस लिख के छोड़ दिया तो यदि कोई व्यक्ति चालाक है या कुछ गलत उपयोग करना चाहता है उस दस्तावेज का, तो वो एक एक दो हज़ार आपने बीस लिखा, उसके आगे एक भी लगा सकता है, पुराना डॉक्यूमेंट भी बना सकता है, दो भी लगा सकता है, पाँच भी, यानी एक से लेकर नाइन्टी नाइन तक वो दस्तावेज के आगे कुछ भी लगा सकता है। पुराने का नया बना देगा, नए का पुराना बना देगा। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखें, दो हज़ार बीस के अंदर आप अपनी जो पूरी जो साल है वो पूरी लिखनी है, दो हज़ार बीस पूरा का पूरा लिख करके ही काम करना है, अन्यथा उस दस्तावेजों का कोई दुरुपयोग कर सकता है। इस चीज़ का आप ध्यान रखें। सूचना अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरी ओर से आप सबको हार्दिक शुभकामनाएं। Thank you, धन्यवाद।